हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Uttarakhand 360 में। और आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कर्नाटक के तीसरे युद्ध के बारे में। तो द्वितीय युद्ध तक हमने देख लिया था कि हैदराबाद का निजाम किसको बनाया गया था, सलाबत जंग को बनाया गया था। ठीक है, सलाबत जंग को बुस्सी ने यहाँ पे निजाम बनाया था। तो हैदराबाद में कौन कौन है, देखिए बुस्सी है जो कि एक फ्रांसीसी सेनापति है। हैदराबाद में कौन है गद्दी पर, सलाबत जंग यहाँ पे गद्दी पर है। अब यहाँ पे देखेंगे पहले तुम जो तीसरा कर्नाटक युद्ध है इसका कारण क्या है। देखिए 1756 ईस्वी में यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध की शुरुआत हुई, यानी कि सात सालों तक युद्ध चला। तो 1756 से 1763 तक वहाँ पे युद्ध चलेगा, जिस कारण क्या होगा कि भारत में भी फ्रांसीसी कंपनियाँ और जो ईस्ट इंडिया कंपनी है आमने सामने हो जाएगी। तो यहाँ पे इंग्लैंड और फ्रांस क्या हो जाएंगे, फिर भारत में भी आमने सामने हो जाएंगे। तो दूसरी बार ऐसा हो रहा है जब परिस्थितियाँ बाहर निर्मित हो रही है, भारत से बाहर निर्मित हो रही है। क्योंकि देखेंगे हम पहले जो कर्नाटक युद्ध हुआ था उसमें परिस्थितियाँ क्या थी, ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर युद्ध लड़ा गया, वो हमने पहले वीडियो में देख लिया था। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा वो वीडियो देख लें एक बार। तो ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर युद्ध लड़ा गया था, जिस कारण भारत में भी कंपनियाँ क्या हो गई थी, आमने सामने आ गई थी। जो सेकंड कर्नाटक युद्ध था, सेकंड कर्नाटक युद्ध की जो परिस्थिति परिस्थितियाँ थी वो भारत में ही निर्मित थी। हैदराबाद और कर्नाटक हमने वहाँ पे देखा था, हैदराबाद और कर्नाटक, वो जरूर देख लीजिएगा आप। तीसरा अगर वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो पहला और दूसरा जरूर वीडियो देखें, तभी आपके यहाँ पे चीज़ें क्लियर हो पाएगी। अब यहाँ पे हैदराबाद में सलाबत जंग और बुस्सी है। बंगाल में अंग्रेजों का आधिपत्य हो चुका है, क्योंकि हमने 23 जून सत्रह सौ सत्तावन, ये ध्यान रखेंगे, 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को क्या हुआ था, प्लासी का युद्ध हुआ था। प्लासी का मैदान कहाँ है, पश्चिम बंगाल में है, और अंग्रेजों ने बंगाल जीत लिया कब, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को। इस युद्ध को हम तब पढ़ेंगे जब हम बंगाल को पढ़ेंगे, जब नवीन राज्यों का उत्थान देखेंगे तो वहाँ पे हम इस युद्ध को डिटेल में पढ़ेंगे। तो बंगाल यहाँ पे अंग्रेजों के पास आ चुका है और अंग्रेजों की स्थिति यहाँ पे मजबूत हो चुकी है, क्योंकि देखिए बंगाल में अपार धन संपदा थी और उस अपार धन संपदा से क्या हो गया, अंग्रेजों की आर्थिक स्थिति यहाँ पे मजबूत हो चुकी है। अब यहाँ पे जब अंग्रेजों की स्थिति मजबूत हो चुकी है तो फ्रांसीसियों को लगा कि अब क्या करना होगा, हमें अंग्रेजों के प्रभाव को घटाना होगा। इसलिए उन्होंने अपने एक योग्य सेनापति काउंट डी लाली, ठीक है ध्यान रखेंगे, काउंट डी लाली को कहाँ से भेजा, फ्रांस से भेजा कि आप इंडिया जाइए और वहाँ पे हमारे अंग्रेजों के प्रभाव को कम कीजिए। तो काउंट डी लाली जैसे ही यहाँ पे आया, देखिए काउंट डी लाली सत्रह सौ अट्ठावन में पहुंचा, उससे पहले सत्रह सौ सत्तावन का युद्ध हो चुका है और बंगाल अंग्रेजों के पास जा चुका है। सत्रह सौ अट्ठावन में लाली यहाँ पहुंचेगा और मद्रास के फोर्ट सेंट डेविड पर क्या कर लेगा, अधिकार कर लेगा। जो किला था सेंट डेविड का किला, तो वहाँ पे क्या करेगा, कब्जा कर लेगा, अधिकार कर लेगा। इसके बाद लाली बढ़ता है तंजौर की तरफ, ठीक है, कहाँ बढ़ेगा, तंजौर की तरफ। ये तंजौर यहाँ पे मद्रास के नीचे तंजौर है। तंजौर पे घेरा डाल देगा, लेकिन घेरा डालने के बाद उसे कुछ खास सफलता नहीं मिली, क्योंकि अंग्रेजी सेना यहाँ पे आ गई थी और अंग्रेजी सेना के सामने उसे यहाँ से झुकना पड़ा और अपना घेरा यहाँ से हटाना पड़ा। इसके बाद लाली ने सोचा क्यों ना फिर से मद्रास पे ही अटैक किया जाए और बुस्सी को भी कहाँ से, हैदराबाद से बुला लिया जाए। तो लाली ने क्या किया, मद्रास पे अटैक किया और जो फ्रांसीसी सेनापति था एक दूसरा बुस्सी, हमने बुस्सी के बारे में कर्नाटक के द्वितीय युद्ध में देखा था, तो वहाँ पे देख लेंगे आप बुस्सी कौन था। तो बुस्सी फिर यहाँ से कहाँ से, हैदराबाद से मद्रास आ जाता है अपना अपनी सेना के साथ और यहाँ पे घेरा डाल देते हैं। तो बुस्सी और लाली कहाँ व्यस्त हो गए? मद्रास के घेरे में। अब हैदराबाद में कौन बचा? केवल सलाबत जंग। तो अंग्रेजों को जब लगा कि हाँ यार अब यहाँ पे केवल सलाबत जंग है, तो इन्होंने क्या किया, यहाँ पे अटैक कर दिया। अंग्रेजों ने क्या कर दिया, हैदराबाद पे अटैक कर दिया और यहाँ के उत्तरी सरकार पे अधिकार कर लिया। किस पे अधिकार किया, ध्यान रखेंगे उत्तरी सरकार। उत्तरी सरकार क्या है, आंध्र प्रदेश के जो तटीय इलाके हैं, जो तटीय इलाके हैं आंध्र प्रदेश के, उनको कहा जाता है उत्तरी सरकार। तो अंग्रेजों ने क्या किया, उत्तरी सरकार पे अधिकार कर लिया और लाली और बुस्सी कहाँ व्यस्त हैं, मद्रास के घेरे में बसते हैं। और फ्रांसीसियों को मद्रास के घेरे में भी यहाँ पे सफलता नहीं मिली। अंग्रेजों ने फिर यहाँ पे भी अपनी सेना भेजी और उनको मजबूरन अपना घेरा हटाना पड़ा। तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट निकल के आता है आरसी मजूमदार का, जो ये अपमानजनक असफलता है फ्रांसीसियों की, इस असफलता से भारत में इनका सारे द्वार बंद हो चुके हैं, इनके जो भाग्य के सारे द्वार क्या हो चुके हैं, बंद हो चुके हैं। इस प्रकार का स्टेटमेंट यहाँ पे आरसी मजूमदार का है। इस प्रकार के स्टेटमेंट आपको अच्छे एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं, जैसे पीसीएस हो गया, RO RO के एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है, यूजीसी नेट में देखने को मिल सकता है, लेकिन ग्रुप सी के लेवल में आपको ये प्रश्न देखने को कमी मिलेंगे। ठीक है, तो RO ARO के लिए आप देख सकते हैं, पीसीएस के लिए। इसके बाद क्या होता है, देखिए जब यहाँ से सफलता मिल गई मद्रास से, इसके बाद यहाँ पे एक महत्वपूर्ण युद्ध लड़ा जाएगा 1760 में, 22 जनवरी 1760 को वाण्डीवाश का युद्ध। ये तो आपने पढ़ा भी होगा और बहुत महत्वपूर्ण भी है और आसान भी, क्योंकि अगर ये आपको याद नहीं है तो फिर मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगा, क्योंकि ये तो बहुत ही सरल प्रश्न हो जाएगा। तो वांडीवास नामक स्थान कहाँ है, तमिलनाडु में है, और 22 जनवरी 1760 को ये युद्ध लड़ा गया अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में। ये देखिए लाली, अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में। लाली ने यहाँ पे फ्रांस का नेतृत्व किया, जबकि अंग्रेजों का नेतृत्व किया आयरकूट ने। तो ए से अंग्रेज ऐसे याद रख सकते हैं, ए से तो नहीं होता, लेकिन ए से अंग्रेज, अगर हम ऐसे लिखें अंग्रेज, और ए से हो गया आपका आयरकूट। तो आयरकूट ने क्या किया, यहाँ पे नेतृत्व किया था इस वांडीवास के युद्ध में। इस युद्ध में आयरकूट जीत जाता है और लाली की यहाँ पे हार हो जाती है, और लाली को यहाँ से बंदी बनाकर कहाँ भेज दिया जाता है, फ्रांस भेज दिया जाता है, जहाँ पर उस पर राजद्रोह का आरोप लगता है और उसको फांसी दे दी जाती है। इस प्रकार काउंट डी लाली एकमात्र ऐसा फ्रांसीसी सेनापति था जिसको युद्ध हारने के कारण या आप कह लीजिए राजद्रोह के आरोप में फांसी दे दी गई। तो लाली को क्या हुआ, फांसी दे दी गई। तो ये यहीं पे फ्रांसीसियों की कहानी समाप्त हो जाती है। और इसके बाद होगी पेरिस की संधि। पेरिस की संधि होगी 10 फरवरी अठारह सौ सॉरी सत्रह सौ तिरसठ। तो 10 फरवरी सत्रह सौ तिरसठ को यहाँ पे पेरिस की संधि होगी और भारत में भी क्या हो जाएगा, युद्ध समाप्त हो जाएगा। और इस संधि के तहत ये तय हुआ कि जो फ्रांस वाले हैं, जो फ्रांसीसी कंपनी है, जो फ्रांसीसी कंपनी है वो भारत में क्या है, अब सेना नहीं रख सकेगी। इस शर्त के साथ ही फ्रांसीसियों का अब क्या हुआ, केवल व्यापार पे ही ध्यान केंद्रित हो गया, क्योंकि जब सेना नहीं रख सकते तो युद्ध कहाँ से लड़ेंगे, तो केवल व्यापार पर उनका ध्यान केंद्रित हो गया। थोड़ा सा लिख लेते हैं, ज़्यादा नहीं है इसमें। कर्नाटक का तीसरा युद्ध 1756 से तिरसठ, कारण यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध की शुरुआत 1756 से 1763। और एक बात और कहना चाहूँगा, तीनों कर्नाटक युद्ध हो चुके हैं, इसकी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम में भेज दूंगा, आप वहां से जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो अच्छे से आप नोट्स बनाते हुए चलिए। इसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, उत्तरवर्ती मुगल शासक पढ़ेंगे, या कह लीजिए जो अंतिम मुगल शासक है उनको पढ़ेंगे, और उसके बाद नवीन राज्यों के उत्थान की तरफ जाएंगे। तो सीरीज वाइज क्रम वाइज चलेंगे हम यहाँ पे। सत्रह सौ सत्तावन में तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेजों ने प्लासी का युद्ध जीत लिया, जिससे उनकी स्थिति भारत में क्या हो गई, मजबूत हो गई। तो ये ध्यान रखेंगे, अंग्रेजों की स्थिति मजबूत हो चुकी है। और काउंट डी लाली कब आ रहा है, सत्रह सौ अट्ठावन में आ रहा है, भारत पहुंचा। काउंट डी लाली कब पहुंचा, सत्रह सौ अट्ठावन में भारत पहुंचा। इस समय तक अंग्रेजों का अधिकार हो चुका है बंगाल में, और उनकी स्थिति काफ़ी मजबूत है, क्योंकि वहाँ पे अपार धन संपदा थी। सत्रह सौ अट्ठावन में देखिए मैप में मैंने बता ही दिया था, फोर्ट सेंट डेविड जो कि मद्रास में, यहाँ पे उसने अधिकार कर लिया। इसके बाद उसने तंजौर पे घेरा डाला, लेकिन अंग्रेजी सेना के सामने उसे घेरा हटाना पड़ गया। मद्रास घेरे की बात करें, फिर उसने मद्रास पे घेरा डाला। मैंने आपको बताया था कि लाली को उसने बुलाया कहाँ से, हैदराबाद से, कि आओ मेरी यहाँ पे मदद करो और मद्रास घेरे में आइए। तो बुस्सी मद्रास घेरने के लिए हैदराबाद से निकला, तो अंग्रेजों ने क्या किया, हैदराबाद की उत्तरी सरकार पे अधिकार कर लिया। हैदराबाद में कौन है, सलावत जंग। सलावत जंग यहाँ पे डर जाता है और अंग्रेजों से यहाँ पे मिल जाता है। तो फ्रांसीसियों को मद्रास में भी कोई सफलता नहीं मिली, तो उन्होंने यहाँ से घेरा हटा लिया। तो यहाँ पे आरसी मजूमदार का स्टेटमेंट है, इस अपमानजनक असफलता ने भारत पर फ्रांसीसियों के भाग्य का सभी प्रकार से द्वार बंद कर दिया। अच्छे एग्जाम में ही पूछा जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे आप। अगर आप अच्छे लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे आपका केवल हिस्ट्री सब्जेक्ट है या आप यूजीसी नेट की तैयारी है या कह लीजिए लेक्चरर का है, तो यहाँ पे आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। वांडीवास के युद्ध की बात करें तो 22 जनवरी 1707 को हुआ, वंदावासी नाम है इसका। तो वाण्डीवाश का युद्ध 22 जनवरी 1760 अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ था, और यहाँ पे आयरकूट ने यहाँ पे नेतृत्व किया था कंपनी का, और फ्रांसीसी कंपनी का नेतृत्व कर रहा है काउंट डी लाली। तो यहाँ पे बुस्सी को भी बंदी बना लिया जाएगा, काउंट डी लाली को भी बंदी बना लिया जाएगा, और जैसे ही यहाँ पे ये बंदी बन जाएंगे, ये युद्ध यहाँ पे लगभग समाप्त हो चुका है। तो मालिसन का स्टेटमेंट है, इस युद्ध ने उस भवन को जिसे मार्टिन ड्यूमा तथा डुप्ले ने बनाया था धूल दूषित कर दिया। क्योंकि देखिए ये युद्ध ऐसा था, यहाँ पे संधि हो जाएगी, इसके बाद फ्रांसीसियों की हार हो चुकी है और केवल व्यापार ही वो कर पाएंगे, सेना भी नहीं रख पाएंगे। तो यहाँ पे एक किस्म से आप कह लीजिए कि फ्रांसीसियों का अंत ही हो चुका है। सत्रह सौ इकसठ में अंग्रेजों ने क्या किया, पांडिचेरी पर भी कब्जा कर लिया। अंग्रेजों ने लाली को बंदी बनाकर फ्रांस भेज दिया और वहां पे उस पर राजद्रोह का झूठा आरोप लगाया और उसे फांसी दे दी गई। इस प्रकार लाली एकमात्र ऐसा फ्रांसीसी गवर्नर हुआ जिसे युद्ध हारने या राजद्रोह के आरोप में यहाँ पे फांसी दे दी गई। इसके बाद पेरिस की संधि हो जाती है। देखिए सप्तवर्षीय युद्ध चल रहा था यूरोप में, तो वहाँ पे पेरिस में क्या हो गई, संधि हो गई दस फरवरी सत्रह सौ तिरसठ में यूरोप में। और जब वहाँ पे संधि हो गई, वहाँ पे युद्ध समाप्त हो गया, तो भारत में भी युद्ध समाप्त हो गया। और सत्रह सौ उनचास तक जो क्षेत्र फ्रांसीसियों के अधिकार में थे वो उन्हें वापस कर दिए गए इस संधि के तहत, चंद्रानगर को छोड़कर।
इसके अतिरिक्त क्या हुआ, इस संधि के तहत यह भी तय हुआ कि फ्रांसीसी भारत में अब सेना नहीं रख सकेंगे। इस शर्त के बाद फ्रांसीसी ने व्यापार पर अपना ध्यान लगाया। जब सेना नहीं रख सकेंगे तो युद्ध भी नहीं लड़ सकते, तो बीच में क्या करेंगे, अब कहीं पे खुरापात भी नहीं करेंगे। जैसे मान लीजिए राजा महाराजों की जो लड़ाइयाँ हो रही है तो बीच में वहाँ पे जाएंगे नहीं, क्योंकि जब सेना ही का यूज़ नहीं कर सकते तो क्या करेंगे। तो उन्होंने अपना पूरा ध्यान इसके बाद क्या किया, व्यापार पे ही केंद्रित किया। अब देखेंगे यहाँ पे फ्रांसीसी हार गए। यहाँ पे फ्रांसीसी के हार के कारण क्या क्या हो सकते हैं। यहाँ पे देखिए पहला कारण तो है यहाँ पे देखिए अंग्रेजों की बंगाल विजय। देखिए अंग्रेजों की बंगाल विजय, जब अंग्रेजों ने बंगाल जीता तो वहाँ से उनकी प्रतिष्ठा मान सम्मान तो बढ़ा ही बढ़ा, साथ में वहाँ से उनको क्या मिली, अपार धन संपदा भी मिली। तो फ्रांसीसियों के पास ऐसा कोई प्रदेश नहीं था, बंगाल जैसा धनी प्रदेश नहीं था जिससे उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो सके। लेकिन अंग्रेज़ों के पास बंगाल था और जब पैसा है तो सब कुछ हो जाता है। फिर उन्होंने नौसेना में पैसा खर्च किया, इधर किया उधर किया, तो अपनी शक्ति को उन्होंने चारों तरफ से क्या किया, मजबूत कर लिया। तो बंगाल विजय एक महत्वपूर्ण कारण है जिससे आ, क्या हुआ, फ्रांसीसियों की असफलता का या अंग्रेजों की सफलता का कह लीजिए आप। इसके अतिरिक्त अंग्रेजों की जब नौसेना मजबूत हो गई, जब पैसा आ गया तो सब मजबूत हो जाता है, सीधी सीधी बात है। तो यहाँ पे जब बंगाल विजय हो गई तो उन्होंने नौसेना पे भी और खर्च किया, नौसेना को और मजबूत बनाया। इसके साथ साथ डुप्ले की फ्रांस वापसी को भी हम मान सकते हैं कि यहाँ पे फ्रांसीसियों की असफलता का कारण, क्योंकि देखिए डुप्ले कूटनीतिज्ञ था, एक राजनीतिज्ञ था, अगर वो यहाँ पे रहता तो हो सकता है कि फ्रांसीसी यहाँ पर युद्ध जीत जाते, लेकिन डुप्ले को बुला लिया गया, तो इसके कारण हम एक कारण मान सकते हैं इसे भी। इसके साथ साथ इंग्लैंड के जो युद्ध मंत्री विलियम पिट, उस समय इंग्लैंड के जो युद्ध मंत्री थे वो थे विलियम पिट। तो ये काफ़ी कूटनीति इन्होंने यहाँ पे चली उस समय। इन्होंने क्या किया, फ्रांस में जब वहाँ जब यूरोप में युद्ध हो रहा था तो वहाँ पे उलझा दिया किसको, फ्रांस को, उसको इतना उलझा दिया कि उसका ध्यान ही नहीं जा पाया, ठीक है, तो उसका ध्यान ही नहीं जा पाया और भारत में वो अपनी स्थिति को नियंत्रण में नहीं रख सका, वो वहीं युद्धों में ही उलझा रहा। तो विलियम पिट की राजनीति को भी हम यहाँ पे कह सकते हैं या नीति को भी हम कह सकते हैं कि महत्वपूर्ण योगदान रहा। इसके साथ साथ लाली की अदूरदर्शिता, ठीक है, जो काउंट डी लाली है उसको इतिहासकारों ने क्या बताया, अदूरदर्शी बताया, एक क्रोधी बताया है और कटुभाषी व्यक्ति बताया। तो यहाँ पे काउंट डी लाली को भी जिम्मेदार बताया गया इतिहासकारों के द्वारा कि जो फ्रांसीसी की असफलताओं के कारणों में से एक है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। और जो भी अगर इसी क्रम में हम चलते रहेंगे तो अभी हमारा जो दूसरा टॉपिक आएगा इसके बाद उत्तरवर्ती शासक आएंगे, मुगल शासक आएंगे, यानी कि अंत के जो शासक, जब औरंगजेब की मृत्यु हो जाएगी उसके बाद जो उसके पुत्र आएंगे वहाँ पे हम पढ़ेंगे। उसके बाद हम देखेंगे जो नवीन राज्यों का उत्थान है, जैसे बंगाल हो गया, अवध हो गया, इनको हम देखेंगे। यदि आपको लगता है कोई टॉपिक ज़रूरी है, उसको करवाना ज़रूरी है, तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं हिस्ट्री से रिलेटेड, क्योंकि अभी मैं सोच रहा हूँ कि लगातार ही अगर इस तरीके से चलता रहे तो सही रहेगा। चलिए मिलते हैं, धन्यवाद।